नमस्ते मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड्स, मैं Vishal Meghani आप लोगों का स्वागत करता हूं हमारे इस YouTube channel Vivekanand Engineering Academy पर। फाइनली मेरे प्यारे बच्चों, एमएसबीटी का रिजल्ट आ चुका है। होपफुली आप सब लोगों ने रिजल्ट चेक कर लिया होगा। अभी तक अगर आप लोगों ने रिजल्ट चेक नहीं किया है तो जल्द से जल्द अपना रिजल्ट चेक कर लीजिए। रिजल्ट चेक करने का जो लिंक है मेरे प्यारे बच्चों आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और मेरे प्यारे बच्चों, जिन लोगों ने रिजल्ट चेक कर लिया है तो मेरे तरफ से आप लोगों को बहुत बहुत बधाई हो दोस्तों। मैं यही अपेक्षा करता हूं भगवान से कि आप लोगों का रिजल्ट अच्छा आया हो दोस्तों, और आप सब लोग अच्छे मार्क्स से पास हुए हैं, राइट। अब आप यहां फिर दोस्तों फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट है वो सेकंड ईयर में जाएंगे, सेकंड ईयर के स्टूडेंट थर्ड ईयर में जाएंगे दोस्तों, ठीक है ना। अब क्या है ना कि यहां पर बहुत सारे बच्चों के मन में बहुत सारे डाउट्स क्रिएट हुए हैं दोस्तों, और वो डाउट्स क्या-क्या हैं तो उसकी एक मैंने लिस्ट यहां पे बनाई हुई है, देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे, ठीक है ना। ये डाउट्स क्या-क्या हैं दोस्तों मैं आपको बताता हूं, है ना। ये सभी डाउट्स जो मैंने लिखे हैं यहाँ पे वो मेरे मैंने मन से नहीं लिखे हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स के मुझे फोन आए और वो फोन कर कर के ये डाउट्स मुझसे पूछ रहे हैं। अब फोन पे अगर हर एक को मैं आंसर करूंगा तो काफी समय भी लगेगा दोस्तों, और सभी लोगों के मन में अगर काफी बच्चे मुझ तक ना भी पहुंच पाए तो उनके डाउट्स तो क्लियर होंगे नहीं ना। तो इसके लिए मैं क्या करूंगा, एक वीडियो आप लोगों के लिए बनाऊंगा दोस्तों यहाँ पे, जिसके अंदर ये जो सारे डाउट्स हैं जो मैंने बोर्ड पर लिखे हुए हैं दोस्तों, ये डाउट्स क्या-क्या हैं आपके लिए मैं एक बार पढ़ देता हूं। जैसे कि सर ओटीओ इस बार आने वाला है क्या, क्या कोई चांस है ओटीओ आने का, या फिर जो रीचेकिंग हम पेपर की करते हैं वो करनी चाहिए कि नहीं, मुझे इतने मार्क्स हैं तो मैं रीचेकिंग के लिए डालूं या ना डालूं, या रीचेकिंग के लिए फॉर्म भरना कब से शुरू होगा, रीचेकिंग के लिए कैसे फॉर्म भरा जाता है, उसका प्रोसीजर क्या है, उसकी फीस कितनी लगती है, है ना। नेक्स्ट दोस्तों, कंडो मार्क्स के लिए कौन एलिजिबल होता है, कंडो मार्क्स 10 दिए जाते हैं आप लोगों को, तो उसके लिए कौन-कौन एलिजिबल होता है कंडो मार्क्स के लिए। साथ साथ दोस्तों एडमिशन दोस्तों, ओके, जैसे कि सपोज मुझे नेक्स्ट सेमेस्टर में जाना है, मैं अगर सेकंड सेमेस्टर में हूं और थर्ड सेमेस्टर में मैं जाने वाला हूं, तो क्या मैं, मेरे अगर बैकलॉग सब्जेक्ट्स लगे हैं तो क्या मैं थर्ड सेमेस्टर के लिए एलिजिबल हूं क्या? कितने बैकलॉग का क्राइटेरिया है दोस्तों कि अगर मेरे 3 बैकलॉग हैं, 4 बैकलॉग हैं, 5 बैकलॉग हैं, तो कौन सी क्राइटेरिया है, क्या मैं एलिजिबल हूं क्या नेक्स्ट सेमेस्टर में जाने के लिए, इसकी इंफॉर्मेशन। री एग्जामिनेशन दोस्तों, भाई जिनके बैकलॉग लगे हैं तो उनका वापर, वापस पेपर कब होगा, है ना, इसकी इंफॉर्मेशन। साथ साथ दोस्तों कुछ बच्चों के मन में ऐसा भी डाउट है कि सर मेरा जो ऑनलाइन पेपर है ना वो बैक रह चुका है, तो क्या उसके लिए मुझे रीचेकिंग डालना चाहिए क्या, क्या ऑनलाइन पेपर का भी रीचेकिंग डाला जाता है क्या? तो ये जो सारे डाउट्स हैं मेरे प्यारे बच्चों, इन सभी डाउट्स के लिए मैं एक वन शॉट वीडियो आप लोगों के लिए बनाऊंगा। इसके अंदर मैं सारी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके आप लोगों तक प्रोवाइड करूंगा दोस्तों।
फिलहाल आप लोग जो है आपका रिजल्ट आया है, जल्दबाजी मत करिए दोस्तों, इंतजार करिए, अभी समय है आप लोगों के लिए, क्योंकि जो नया सेमेस्टर शुरू होने वाला है उसमें भी काफी समय बाकी है, पंद्रह दिन से ज्यादा का समय आपके पास बाकी है। हाँ, जिनका रिजल्ट दोस्तों अच्छा आया है मैं उनको ये सलाह दूंगा कि अगर आप ऑल क्लियर हैं या ऑल क्लियर नहीं भी हैं दोस्तों, अगर आप, मैं आपको यही सलाह दूंगा कि जो बचे हुए पंद्रह दिन बीस दिन आप लोगों के पास हैं, जब तक आप लोगों का जो नया सेमेस्टर शुरू नहीं होता है तब तक आप लोग अपना समय व्यर्थ मत गवाइए दोस्तों। नेक्स्ट सेमेस्टर जो आपका आने वाला है उसके अंदर आप लोगों को कौन-कौन से सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं, है ना, उसका सिलेबस क्या है दोस्तों, ये तो भी आप पता करना शुरू कर दीजिए। और अगर आप दोस्तों सिलेबस जानना चाहते हैं ना, तो हमारे इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियोस भी अपलोड किए हैं, जिसकी लिंक भी आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां पे जाके आप जो है सिलेबस भी देख सकते हैं। साथ-साथ मेरे प्यारे बच्चों, आप अगर अभी से अपनी पढ़ाई शुरू करना चाहते हैं ना, तो हमारा एक ऐप भी है मेरे प्यारे बच्चों, जिसका नाम है Vivekanand Engineering Academy, ठीक है ना। Vivekanand Engineering Academy दोस्तों, ये ऐप आप लोगों को प्ले स्टोर पे मिल जाएगा या इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप वहां से भी इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। इस ऐप के थ्रू दोस्तों आप लोग अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं। यहाँ पे फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर और थर्ड ईयर के अलग-अलग सब्जेक्ट्स आप लोगों को पढ़ने के लिए मिल जाएंगे दोस्तों, है ना, जिसके डेमो लेक्चर्स भी अवेलेबल हैं। तो अगर आप लोग पढ़ना चाहते हैं तो एटलीस्ट मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि डेमो लेक्चर्स तो भी देखना शुरू कर दीजिए। और कहीं अगर आपको डेमो लेक्चर्स पर मतलब अच्छे लगते हैं तो आप हमारा कोर्स भी परचेस कर सकते हैं। और अभी कोर्स के ऊपर डिस्काउंट भी चालू है दोस्तों, ठीक है ना। सो डेफिनेटली अपनी तैयारी शुरू कर दीजिए दोस्तों, और हमारे चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करिए ताकि जो अलग-अलग डिप्लोमा से जुड़ी इंफॉर्मेशन है वो आप लोगों को मिलती रहे, ठीक है। चलिए, अपना ख्याल रखिए मेरे प्यारे बच्चों और पढ़ाई करते रहिए।